लमश्कार बच्चों, आशा करती हूँ, आप सभी अपने घरों में अपने माता-पिता के साथ शुरक्षित हूँगे. प्यारे बच्चों, आज मैं आपको हिंदी पाठी खुस्तक रिमजिब से कक्षा तीसरी का बार्वा पाठ जब मुझको साथ ने काटा पड़ानी. चलिए बच्चों, पाठ सुरू करते हैं, जब मुझको साथ ने काटा. बच्चों, आप तो जानते ही हो, साथ एक खतरना जीव है. या कहानी इसी साथ पर और एक बच्चे पर है. चलिए मैं आपको या कहानी सुनाती हूँ, जब मुझको साथ ने काटा. एक दिन मैंने अपने अहाते में एक छोटा सा साथ रेंग पे देखा. बच्चों, आहाते किसी कहते हैं? आहाते यानि आंगन. हमारे घर का जो बार जो खाली हिस्सा होता है, उसे हम आहाता कहते हैं, यादि आंगन. तो उसमें मैंने ये कौन कह रहा है? या बच्चा अपनी कहानी बता रहा है कि मैंने अपने आंगन में एक छोटा सा साथ रेंगते देखा. रेंगते, रेंगते का क्या आथ होता है? पीड के बल घसिपते हुए. वा धीरे धीरे रेंग रहा था. साथ कैसे रेंग रहा था? धीरे धीरे रेंग रहा था. मुझको देखते ही वा भागा और उन्हीं पर पड़े हुए नारियल के एक खोल में भूस कर छिप गया. जैसे ही साथ ने मुझे देखा तो वा साथ क्या क्या या? नारियल के खोल. देखे बच्चों, यह नारियल है ना इसका जो बाहारी इससे करेंगे खोल तो नारियल के खोल में भूस कर छिप गया. देखिए इसमें इस चितु में लेखी कि इस तरह से साफ जो है नारियल के खोल के अंदर भूझ गया है और छिप गया है मैं ये पत्थर का एक टुपड़ा खाया और उससे नारियल के खोल का मुझ बंद कर दिया फिर उस बस्चे निकला किया पत्थर का एक टुपड़ा उठाया और उससे लेकर नारियल के खोल को लेकर मैं अपनी नारियल के पास दोड़ कर चला गया मैंने कहा नानी देखो मैंने साप पकड़ा है नानी चीख उठी साप जैसे ही मैंने कहा कि नानी देखो मैंने साप पकड़ा है तो नानी चीख उठी यानि नानी जो से चिलाई साप क्योंकि नानी चानती थी नानी को तो पता था कि साप कितना खतरना होता है वह इतना घबरा गई कि लगी जोर जोर से चीखने पुकारने नानी इतना घबरा गई कि वह जोर जोर से चीखने याने जोर जोर से चिलाने और पुकारने लोगों को बुलाने लगी नाना ने सुना तो अंदर दोड़े आए जैसे ही नाना ने नानी की चीफ सुनी तो नाना अंदर दोड़ाए जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर साथ है तो उन्होंने मेरा हाथ से उसे छीन कर दूर फे भिया और नाना जी को जैसे ही पता चला कि नारियल का खोल के अंदर में साथ है तो नाना जी ने मेरे हाथ से नारियल का खोल लिया और उसे बाहर फे दिया नंधा साथ नंधा यानि छोटा साथ बाहा निकल आया और रेता हुआ पास की जाड़ी में गायब हो गया नन्धा साब रेंगता हुआ, फीड के बल सरकता हुआ, पास के जाड़ी, जो छोटी-छोटी पेरों थे न, वो जाड़ी में गाया हो गया, यानि कि उल जाड़ी में घुल गया और दिखाई नहीं दिया देखी बच्छों साब किस तरह से रेंग रहा है, साब रेंग रहा है, इस तरह से रेंग रहा था साब नाना ने मुझसे कहा, खबरदार यानि सावधान, फिर कभी साब के पास मत जाना साब बहुत खतरनाफ होते हैं, और नाना जी ने क्या बताया, कि साब जो है, बहुत ही खतरनाफ होते हैं उनसे हमें खत्राग होता है वो हमें काड सकता है उसी दिन शाम को मैं एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था उसी दिन जिस दिन उसने साम को नाजियर की खोल में बंद किया उसी दिन वह बच्चा जो है बर को बर यानि जिसे हम ततया भी कहते हैं उसको पकड़ने की कोशिश कर रहा था देखे बच्चो ये है बर का चित्रो ये मदुबक्ती की ही तरह दिखाई देता इसे बर कहते है इसे पकड़ने की कोशिश कर रहा था वह बच्चा कि उसने काट खाया और इस बर्ण ने बच्चे को काट खाया नी काट दिया बड़ी जोर से दर्द उठा और जैसे ही बर्णे उसे डंख मारा तो बच्चे को बहुत जोर से उसमें दर्द ढुआ मुझे दर्ज से करहाते बत्तर जब हम में कुछ चीज काट देते हैं दर्ज से मचलते हुए देखकर नानी ने सोचा कि मुझे साब ने काट लिया है लेकिन मुझे तो बर्ने काटा था लेकिन नानी ने क्या समझ लिया कि मुझे साब ने काट लिया है मैंने दोड़ कर नानी को उंगली दिखाई फिर मैंने क्या किया दोड़ कर अपनी उंगली नानी को दिखाई उन्होंने जल्दी से नाना को पुकारा फिर नानी नी क्या किया जल्दी से नाना को पुकारा येनी भुलाया नाना तुरत दोड़े आए तुरत मेंकरत जल्दी से दोड़का नाराजी आगे और मेरी उंगली को देखा और नाराजी ने मेरी उंगली को देखा जहां बर्व ने यानि ततया ने काटा था वहां नीला निशान पढ़ गया था जहां पर ततया ने यानि बर्व ने काटा था वहां पर नीला निशान पढ़ गया था वहां चट मुझे गोद में उठा कर बाहर भागे चट से यानि जल्दी से नाराजी ने मुझे अपने गोद में उठा कर भागा बाग और धान के खेतों को पार करके भागते भागते वाग अपने घर से दूर एक छोटी सी जोपडी के सामने जा कर उखे कहां से बाग और धान के खेतों के बीच में से भागते हुए मुझे अपने गोद में उठा कर भागते हुए कहां जाकर एक छोटी सी जोपडी वाज पूस का बना हुआ एक छोटा सा घर के पास जा कर वा रुका वहां पहुंचते ही उन्होंने आवाज लगाई जैसे ही नाना जी उस जोपड़ी के पास पहुंचे वहाँ पर आवाज लगाई एक बूढ़ा आदमी बाहर निकला और नाना जी ने जब आवाज लगाई तो कौन निकला एक बूढ़ा आदमी बाहर निकला वहाँ साथ के काटने का मंत्र जानता था मंत्र यहीं जो पूजा पार्ट में या कंडिक अटम जो पढ़ते हैं ना एक प्रकार की पूजा होती है उन्होंने मंत्र जो जानता था उसके पास मेरे नाना जी पहुँच गए नाना ने उससे कहा इस बच्चे को सांप ने काड दिया है और नाना जी ने उस बुड़े आदमी को बताया कि मेरे जो बच्चे को सांप ने काड दिया है इसकी जान फूप कर दो और उस बुड़े आदमी से नाना जी ने जान फूप करने के लिए कहा बुढ़ा मुझे जोपडी में ले गया फिर उस बुढ़े वैक्ती ने मुझे कहा लेकर गया उस जोपडी के अंदर लेकर गया उसने मेरी उंगली देखी और बोला चुप चाब बैठो जैसे ही उस बुढ़े वैक्ती ने मेरा उंगली देखा और क्या कहा चुपचा बैटो हिलना डुलना मर और हिलने डुलने से मना कर दिया फिर पीतल के बरतन में पानी लाया और मेरे सामने बैट कर मंत्र पढ़ने लगा फिर क्या क्या उस बुड़े वैक्ती ने पीतल की ये ठाली देखे बचो ये है पीतल का ठाली पीतल के बर्तन को लाया और मेरे सामने बैठ कर मत्र पढ़ना शुरू कर दिया मैं चाहता तो बहुत था कि उस बुढ़े को बता दू कि मुझे सामने नहीं बर्ब ने काटा है मुझे तो मन कर रहा था कि मैं उस बुढ़े आदमी को बता दू कि मुझे सामने नहीं काटा है मुझे तो बर्ब ने काटा है पर मेरे नाना मुझे कस कर पकड़े रहे लेकिन जो मेरे नाना है उसने मुझे कस कर यानि जोर से दबा कर पकड़ा हुआ था और मुझे बोलने ही नहीं दिया और नाना जी ने मुझे कुछ बोलने ही नहीं दिया जैसे ही मैं कुछ कहने को मुझ खोलता वा दाड़ कर कहते चुप दर के मारे मैं चुप हो जाता जैसे ही मैं कुछ बोलना चाता तो मेरे नाना मुझे दाड़ देते और कहते चुप रहो और मैं डर के मारे चुप हो जाता हमारे पीछे पीछे हमारी नानी भी कई लोगों के साथ महा आप पहुची और हमारे पीछे पीछे मेरी नानी भी कई लोगों को साथ मिलेकर महा पहुचाई सब लोग उदास खड़े देखते रहे और सभी लोग उदास खड़े देखते रहे और यह जो बुड़ा वेक्ति था गवा मेरा विलाज कर रहा था सभी दिवी शित में सभी गाओं वाले नानी जी के साथ आ गए तब तक मेरी उली का दर्द जा चुका था जब तक वो बुड़ा वेक्ति मन पढ़ रहा था तब तक मेरा जो है उली का दर्द जा चुका था फिर भी मुझे महां जबरदस्ती बैठा कर ज़ाड़ को करवानी पढ़ रही थी मेरा तो उली का दर जा चुका था फिर भी मुझे जबरदस्ती महां पर बैठा कर रखा गया और मेरा ज़ाड़ को किया जा रहा था कुछ मिनाट बाद बुड़ा आगमी उठा और कुछ मिनाट बाद वा बुड़ा आगमी उठकर खड़ा हो गया उसने उसी बर्तन के पानी से मेरी उन्ली धोई फिर क्या किया उस बुड़े वैक्ती ने? उस जो बर्तन में पानी रखा था उससे मेरी उन्ली को धोई मुझे पिला भी दिया उसने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि दवा का पूरा असर हो और उस भुड़े वैक्ती ने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि जो दवाई उसने मुझे दी उसका पूरा असर हो सके फिर वा नाना से बोला, फिर वो बुड़ा वैक्ती नाना से बोला, क्या बोला? आप बच्चा खत्रे से बाहर है, क्या कहा? आप बच्चा खत्रे से बाहर है, इसका मतलब है आप बच्चे को कोई खत्रा नहीं है अच्छा हुआ, आप समय रहते मेरे पास ले आए, बड़े जहरीले साम ने काटा था सम लोगों ने बुड़े को उसके अध्भूत इलाज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिया सभी लोगों ने उस बुड़े वैक्ति को उसके अध्भूत, अध्भूत यानि अनोखा इलाज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिया यानि उसका सुक्रिया किया कि तुमने अपने इलाज से मेरे बच्चे की जान बचा दी है घर लोटने के बाद नाना ने उसके लिए बहुत सी चीजे भेट में भेजी और जब नाना जी घर पहुँचे उसके बाद मेरे नाना जी ने उस बुड़े वैक्ति के लिए बहुत सारे चीजे खरीदी और उसे भेट में यानि उपहार में देने के लिए लेकर गए और उस बुड़े वैक्ति को दिया तो बच्चो इस कहानी के जो लेखत है उनका नाम है शंकर इस कहानी को लिखने वाले के नाम क्या है संकर तो बच्छो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें अंध विस्वास नहीं होना चाहिए अगर किसी को अगर साफ काटता है तो हमें कहां जाना चाहिए इलाज कराने के लिए अस्पताल जाना चाहिए बेक आरके ये जो अंध विश्वास में नहीं पढ़ना चाहिए तो चलिए बच्चों अब मैं आपको पाठ में आए कठी शब्दों का अर्थ पताती है शाब्द रेंगते, रेंगते का क्या आर्थ होता है? जमीर पर घसीटे हुए, यहीं जमीर पर घसीटे हुए, जमीर पर घसीटे के चलते हुए नन्हा, नन्हा का क्या आर्थ है? छोटा सा, नन्हा सा बच्चा, नन्हा पौधा, छोटा सा खबरदार, खबरदार का आर्थ क्या आता है? सावधान जोपडी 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 किसे कहें या घास पूस का घर जो घास पूस घास से बना हुआ जो कच्छा घर होगा उसे हम कहेंगे जोपडी उदास उदास का आता है दुखी उदास का अर्थ होता है दुखी जहरीले जहरीले बतना जिसमें बहुत जहर हो जैसे साप, विच्छू इन सब में बहुत जहर भरा हुआ होता है ना जहरीले का अर्थ है जिसमें बहुत जहर हो अद्भूत अद्भूत का अर्थ होता है अनोखा आहते किसे कहेंगे आंगन घर का जो भारीस होते है जो घर है घर के सामें जो खुला हुआ हिस्सा होता है उसे हम क्या कहेंगे आहते कहेंगे क्या तुम जानते हो बच्चो अब मैं आपको सांप के बारे में कुछ विसेज बाते बताओंगी कुछ विशेज जानकरी आपको दूंगी सांप अपना भोजन चबाते नहीं है वे भोजन निगलते है बच्चों सांप जो होते है वे अपते जो भोजन को चबाकर नहीं खाते वे भोजन को सीधे निगल लेते है सांप कभी बढ़ना बन नहीं करते और साप जो होते हैं वो हमेशा बढ़ते ही रहते हैं वो बढ़ना कभी भी नहीं रुखते हैं उनका बढ़ना कभी भी नहीं रुखता है साप नाग से नहीं सुनते सबसे विसेज बात क्या है? साप जो है सुने के लिए नाग का प्रयोग नहीं करते हैं सूने के लिए जीव का इस्तिमाल करते हैं है ना बड़ी अनुकिवर कि साम जो है सूने के लिए ना नहीं बल्कि अपनी जीव का इस्तिमाल यानि प्रयोग करते हैं साम के कान नहीं होते ये बहुत सारे बच्चे जाते ही होंगे कि साप के जो है कान नहीं होते हैं इसलिए साप बीन की धून सुनकर नहीं नाश सकता क्यूंकि साप के तो कान नहीं होते हैं तो फिर सोचिया कि साप कैसे बीन की धून पर नाशता होगा तो साप बीन की धून सुनकर नहीं नाशता है वास्तों में वा बी बजाने वाले सफेरे से डर कर अपना फन फैला लेता है बच्छों वास्तों में क्या होता है जो सफेरा यानि जो साप को नचाता है उसे कहते हैं सफेरा सफेरा से डर कर अपने फन को फैला लेता है और लोग समझते हैं वा जूम रहा है और हम सभी लोग क्या समझते हैं? कि साप जो है सफेरे के बीम पर जूम रहा है साप दूद नहीं पीते बच्चों साप जो है दूद नहीं पीते हैं कुछ सफेरे साप को जबरदस्ती दूद पिलाते हैं पर इनसे साफ मर भी सकता है पच्छो कुछ सफेरे यारी जो साफ को मेन की धुन पर नचाते हैं वो जो है साफ को जबरदस्ती साफ चाहे दूद पिये ना पिये जबरदस्ती उसे दूद पिराडे लगते हैं जिससे साफ मर भी सकता है भारत में लगभग 50 तरह के साथ जहरीले हैं पच्छों हमारे देश में लगभग 50 तरह के साथ हैं वे जहरीले होते हैं पर सिर्फ 4 साथों के जहर से आदमी को खत्रा होता है लेकिन सिर्फ 4 साथ उनसे आदमी को खत्रा है जिनके काटने से जान भी जा सकती है बच्छों, आप सभी ने तो साथ देखा ही होगा, है ना? तो चलिए बच्छों, एक बार फिर से हम जाने कि हमने साथ के बारे में क्या-क्या जना चलिए मैं आपको फिर से समझाती हूँ साफ अपना भोजन चबाते नहीं है वे भोजन निगलते हैं अपने जना ना साफ अपना भोजन जो है चबाते नहीं है निगलते हैं साफ कभी बढ़ना बंद नहीं करते और साफ कभी भी बढ़ना भी बंद नहीं करते साफ नाख से नहीं सुनते सुने के लिए जीव का इस्तिमाल करते हैं साफ जो है नाख से नहीं सुनते हैं वे अपने सुने के लिए जीव का इस्तिमाल करते हैं साफ के कान नहीं होते इसलिए सांप वीन की धून सुनकर नहीं नाच सकता वास्तव में वा वीन बजाने वाले सफेरे से डर कर अपना फ़न फैला लेता है और लोग समझते है वहाँ जूम रहा है और लोग क्या समझते कि सांप वीन की धून सूनकर नाच रहा है साप दूद नहीं पीते, कुछ सफेरे साप को जवरदस्ती दूद पिलाते हैं पर इस से साप मर भी सकता है भारत में लगभग पचास तरह के साप जहरीले है पर्सिस चार सांपों के जहर से आदमी को खत्रा होता है बच्छों भारत में पचास तरा के सांप पाए जाते हैं जिन में से चार सांपों से ही आदमीयों को खत्रा रहता है जिनके काटने से उनकी जान जा सकती है तो बच्चो इस कहानी में हमने क्या कहना कि सांप जो है बहुत ही खतरनार जन्तु होता है इस कहानी में क्या होता है एक बच्चा अपने आगन में खेल रहा होता है और खेलते खेलते उसे एक नारियल का खोल दिखाई देता है और उसमें वो देखता है कि साफ घुज गया है फिर वो बच्छा एक पत्थर से उस नारियल के खोल को बंद कर देता है और उसे लेकर अपने नानी जी के पास जाता है और नानी जी तो जानती है और नानी जी के पास जाकर क्या कहता है कि मैंने साफ को पकड़ा है तो नानी डर जाती है और डर के मारे जोर से चिती चिलाती है गाउवालों को बुला लेती है और उसके नाना जी को भी बुला लेती है फिर नाना जी भी डर जाते है कि उसे साफ ने काट लिया है और उसे अपनी गोद में लेकर जाड़कुक वाला को पता चाल जाता है कि इसे साफने नहीं काठा इसे तो बरने काठा है देकिन फिर बीवा कुछ नहीं कहता है और चुप चाब उस बच्चे का इलाज करता रहता है बच्चा कहना चाता है कि मुझे बरने काठा है साफी नहीं काटा है लेकिन बच्चा दर के मारे कुछ बोल नहीं पाता है क्योंकि नाना जी उसे जोर से कस कर पकड़े हुए होता है फिर जार्फुक वाला क्या करता है उस बच्चे का जार्फुक करता है आप जार्फुक के द्वारा ऐसा दिखाने की कोशिश करता है कि मैंने जार्फुक के द्वारा इस बच्चे को ठिक कर दिया है और फिर नाना जी खुश होका है उस जार्फुक वाले को बहुत सारे फिर मिलूंगी तक तक के लिए धन्यवाद